नमस्कार दोस्तों, गुरु और चेला चुनाव में आमने सामने होने जा रहे हैं और कल तक ममता बनर्जी के लिए जी जान लड़ाने वाले शुभेंदु अधिकारी इस बार ममता बनर्जी को चैलेंज कर रहे हैं और उन्होंने साफ ऐलान कर दिया है कि वो कम से कम पचास हज़ार वोटों के अंतर से ममता बनर्जी को नंदीग्राम में हराने जा रहे हैं। आपको पता ही होगा, ममता बनर्जी ने ऐलान किया है कि इस बार वो नंदीग्राम सीट से चुनाव लड़ेंगी। नंदीग्राम से चुनाव लड़ने की सिर्फ एक ही वजह है, शुभेंदु अधिकारी को हराना, क्योंकि बीजेपी ने जितनी भी मछलियों का शिकार पश्चिम बंगाल में किया है, शुभेंदु अधिकारी सबसे बड़ी मछली थी जो उन्होंने अपने जाल में फांसी है। शुभेंदु अधिकारी ममता बनर्जी का राइट हैंड रहे हैं और लंबे समय से तृणमूल कांग्रेस का एक बहुत बड़ा पिलर रहे हैं। परिवहन मंत्री थे और जब नंदीग्राम का आंदोलन हुआ था, जब यहाँ पर वाम दलों ने S E Z special economic zone बनाने का एक फैसला किया था और उसके खिलाफ भूमि अधिग्रहण का लेकर आंदोलन चला था, भूमि अधिग्रहण के खिलाफ, तो उस समय ममता बनर्जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़े थे शुभेंदु अधिकारी। और शुभेंदु अधिकारी आज ऐलान कर रहे हैं कि मैं ममता बनर्जी को पचास हज़ार वोटों से हराऊंगा। कुछ इस बारे में थोड़ी सी समीकरणें मुझे मिल रही हैं। ये समीकरण मैंने पश्चिम बंगाल से हासिल की हैं और पश्चिम बंगाल से कुछ रिपोर्ट इस तरह की आई है कि बीजेपी ने और शुभेंदु अधिकारी के समर्थकों ने एक इंटरनल सर्वे कराया है कि अगर नंदीग्राम में शुभेंदु अधिकारी और ममता बनर्जी के बीच में मुकाबला होता है तो मतों का विभाजन किस तरीके से होगा, muslim वोट किधर जाएंगे, हिंदू वोट किधर जाएंगे और कांग्रेस और वाम दलों की पोजीशन क्या होगी, यहाँ का मतदाता कांग्रेस और वाम दलों को वोट देगा या नहीं। इन सब चीज़ों को लेकर बीजेपी का एक आकलन चल रहा है। इसके बारे में आपको मैं आगे बताऊंगा। फिलहाल मैं इसके कुछ तथ्य आपको बताना चाहता हूं। देखिए, अभी तक ये तय नहीं हुआ है कि शुभेंदु अधिकारी ही यहाँ से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन बीजेपी जानती है कि अगर शुभेंदु अधिकारी को यहाँ से चुनाव ना लड़ाया गया, जो कि यहाँ से सिटिंग एमएलए हैं, तो इसका मैसेज भी गलत जाएगा कि वो ममता बनर्जी से डर गए। शुभेंदु अधिकारी शुरू से ये कह रहे हैं कि अगर ममता बनर्जी मुझसे चुनाव लड़ना चाहती हैं तो वो ऐलान करें कि वो सिर्फ एक ही सीट से लड़ेंगी और वो जो भवानीपुर वाली अपनी सीट है उसे छोड़ देंगी। अभी भी इस पर तय नहीं हुआ है कि ममता बनर्जी एक जगह से लड़ेंगी या दो जगह से लड़ेंगी। मुझे तो लगता है कि दोनों जगह से लड़ेंगी, रिस्क नहीं उठाएंगी। इसके अलावा ये भी तय नहीं हुआ है कि क्या शुभेंदु अधिकारी नंदीग्राम से ही लड़ेंगे, कहीं और से लड़ेंगे या दो जगह से चुनाव लड़ेंगे। इसे लेकर बड़ा मंथन बीजेपी में और TMC में दोनों में ही चल रहा है।
वहाँ का जो समीकरण है, वहाँ का समीकरण कुछ इस तरह से है कि लगभग पौने तीन लाख वोट नंदीग्राम विधानसभा सीट पर है और इनमें बासठ हजार muslim मत हैं। इन बासठ हजार muslim मतों का समर्थन TMC की वजह से पहले शुभेंदु अधिकारी के साथ रहा, मैक्सिमम कहा जाता है कि। और इसमें नंदीग्राम के दो पार्ट हैं, नंदीग्राम वन और नंदीग्राम टू। नंदीग्राम वन में चौंतीस प्रतिशत muslim आबादी है और नंदीग्राम टू में दस प्रतिशत muslim आबादी है। और इस हिसाब से अगर पिछली बार की हम समीकरण देखें तो 2016 में यहाँ पर शुभेंदु अधिकारी ने इक्यासी हज़ार दो सौ तीस वोटों वोट से जीत हासिल की थी, यानी कि बहुत भयंकर जीत थी। सामने जो उनके प्रत्याशी थे उनकी एक तरह से शुभेंदु अधिकारी ने छुट्टी कर दी थी। और इससे पहले ये जो इलाका है ये BJP का गढ़ कभी नहीं रहा, BJP तो अभी उभरी है वहाँ पर 2018 से ही। और यहाँ पर कांग्रेस और सीपीआई का गढ़ माना जाता था, लेकिन जब 2007 में नंदीग्राम आंदोलन ममता बनर्जी ने चलाया था, शुभेंदु अधिकारी भी उसका हिस्सा थे, उसके बाद से यहाँ के वोटर TMC की तरफ डाइवर्ट हो गए। 2019 का जो लोकसभा चुनाव हुआ वो काफ़ी कुछ हिंट इस चुनाव के बारे में दे रहा है। दरअसल ये जो विधानसभा है नंदीग्राम, ये तुमलुक लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है और तुमलुक से शुभेंदु अधिकारी के भाई दिव्येंदु अधिकारी सांसद हैं और उन्होंने TMC के बैनर पर जीत हासिल की थी और BJP दूसरे नंबर पर रही थी। और अब दिव्येंदु अधिकारी आ चुके हैं BJP के पाले में अपने भाई की तरह ही। तो अब सारे समीकरण शुभेंदु अधिकारी के समर्थन में बनते हुए नजर आ रहे हैं। और जिस समय लोकसभा का चुनाव हुआ था 2019 का, तो उससे उस समय दिव्येंदु अधिकारी को इस नंदीग्राम विधानसभा सीट पर साठ हजार वोट मिले थे। तो इस लिहाज से सबको ये लग रहा है कि अब चूंकि BJP का वोट भी प्लस होगा, दिव्येंदु अधिकारी का भी प्रभाव रहेगा, शुभेंदु अधिकारी की अपनी इमेज है ही, तो नंदीग्राम से BJP को जीत हासिल करना बहुत आसान रहेगा। ममता बनर्जी के लिए यहाँ के हालात कठिन होंगे। और समीकरण ये बना रहे हैं, ये बताया जा रहा है कि जो जोड़ घटा लगाई गई है वो लगाई गई है। शुभेंदु अधिकारी ने तो कहा है कि मैं ममता बनर्जी को पचास हज़ार वोटों से हराऊंगा, लेकिन आकलन ये निकल कर आया है कि सत्तर हज़ार वोटों के अंतर से ममता बनर्जी हार सकती हैं यहाँ पर और शुभेंदु अधिकारी की ज़बरदस्त जीत हो सकती है। इस बारे में मैं बयान पढ़ रहा था TMC के कुछ नेताओं का। TMC के नेता ममता बनर्जी के लिए वहाँ घर तलाश रहे हैं, एक छोटे से घर में फ़िलहाल काम चल रहा है। और जो वहाँ के जिला उपाध्यक्ष हैं शेख सूफियान, उनका बयान मैंने अखबार में पढ़ा TMC के जिला उपाध्यक्ष का। उन्होंने कहा कि हम घबरा नहीं रहे हैं, BJP सिर्फ यहाँ सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रही है और ममता बनर्जी निश्चित रूप से यहाँ से जीतेंगी। उन्होंने तो ये भी दावा किया कि 355 बूथ हैं यहाँ पर और BJP और शुभेंदु अधिकारी 100 बूथों पर भी अपने एजेंट नहीं बना पाएंगे। और उनका ये भी कहना है कि 2007 में जब आंदोलन हुआ था नंदीग्राम का तो हिंदू muslim सब साथ थे और हम शुभेंदु के BJP में जाने से शौक में हैं कि यार उन्होंने क्या कर लिया, वो तो हमारे वोटों से जीतते रहे हैं और आज वो मुसलमानों के खिलाफ बयान दे रहे हैं। तो सारा कुछ माहौल एकदम से ड्रास्टिकली चेंज हुआ है। लेकिन जो फैक्ट मैंने बताए हैं दिव्येंदु अधिकारी का, 2019 के लोकसभा चुनाव के आंकड़े, ये सब इस बात को इंडिकेट कर रहे हैं कि यहाँ पर शुभेंदु अधिकारी निश्चित रूप से बड़ी जीत हासिल करने जा रहे हैं। ममता बनर्जी अगर दो विधानसभा सीटों से चुनाव नहीं लड़ती हैं तो उनके लिए भी हालात कठिन होने जा रहे हैं। और अगर चुनाव के जो विशेषज्ञ हैं, राजनीति के जो जानकार हैं, उनका कहना है कि अगर ममता बनर्जी केवल नंदीग्राम सीट से ही चुनाव लड़ लें अकेले तो ज़्यादा फाइट में आ सकती हैं, लेकिन अगर वो दो जगह से चुनाव लड़ेंगी तो ये माना जाएगा कि वो यहाँ से चुनाव हार रही हैं। कुछ जानकार तो ये भी कह रहे हैं कि वो इस बार भवानीपुर से भी हार रही हैं, इसलिए वो यहाँ आ रही हैं। उनकी स्थिति सही वो हो गई है जो 2019 के लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी की अमेठी में हुई थी। उन्हें लग रहा था कि स्मृति ईरानी इस बार मुझे हरा देगी, तो इसलिए वो वायनाड चले गए थे और उनके जाने के बाद मैसेज डायरेक्ट गया लोगों में कि राहुल गांधी हार के डर से यहाँ से भाग गए हैं और पचपन हज़ार वोटों से स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को 2019 में हरा दिया था। कुछ ऐसे ही समीकरण दोस्तों मुझे शुभेंदु के बन-, बनते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए अब जीत जल्द ही प्रत्याशियों का ऐलान होने वाला है। शुभेंदु का तो मुझे लग रहा है कि नंदीग्राम से लड़ना तय है ही। देखने वाली बात यही होगी कि गुरु और चेले की ये जो लड़ाई है ये कितनी इंटरेस्टिंग होती है। इस पर हमारी नज़र लगातार बनी रहेगी। आप देखते रहिए harsh ki baatlive. नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।